स्वागत है आपका daily current affair with Akarsh में। आज की ग्यारहवीं क्लास 15 अगस्त 2023 के important question. Question number one, किसने यूपीआई चलेगा 3.0 अभियान शुरू किया? तो सही आंसर है सी एनपीसीआई। ये सुरक्षा जागरूकता अभियान है। एनपीसीआई का full form National Payment Corporation of India है। ये एनपीसीआई का लोगो है। एनपीसीआई की स्थापना 2008 में हुई। इसका मुख्यालय मुंबई में है। एमडी और सीईओ दिलीप असबे हैं। ये यूपीआई का लोगो है। यूपीआई की स्थापना 11 अप्रैल 2016 में हुई। यूपीआई का जुलाई का ट्रांजैक्शन चौवालीस प्रतिशत बढ़कर पंद्रह दशमलव तीन चार लाख करोड़ हो गया है। यूपीआई लाइट लिमिट की, यूपीआई लाइट की लिमिट 200 से बढ़कर 500 रुपये हो गई है। यूपीआई को अपनाने वाला पहला देश नेपाल है। एसबीआई के सीईओ दिनेश खारा हैं। पहली तिमाही में एसबीआई का मुनाफा सोलह हज़ार आठ सौ चौरासी करोड़ रहा। एसबीआई लाइफ के एमडी और सीईओ अमित झिंगरन बने हैं। आरबीआई के 25वें गवर्नर शक्तिकांत दास हैं। आरबीआई ने रेपो रेट को 6.5 पर बरकरार रखा है। आरबीआई ने चार कोऑपरेटिव बैंकों पर जुर्माना लगाया है। एचडीएफसी के सीईओ शशि जगदीश जगदीशन हैं, जो सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले बैंकिंग सीईओ हैं। पारंपरिक औषधि वैश्विक शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ? तो सही आंसर है गांधीनगर। डब्ल्यू एच ओ सत्रह से अठारह अगस्त को औषधि वैश्विक शिखर सम्मेलन का आयोजन करेगा। दुनिया की लगभग 80 प्रतिशत आबादी पारंपरिक चिकित्सा का उपयोग करती है। सम्मेलन में डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक और क्षेत्रीय निदेशक जी ट्वेंटी के स्वास्थ्य मंत्री और डब्ल्यू एच ओ के छः क्षेत्रों के देशों के उच्च स्तरीय आमंत्रित प्रतिनिधि भाग लेंगे। ये डब्ल्यू एच ओ का लोगो है। डब्ल्यू एच ओ का गठन 7 अप्रैल 1948 को हुआ था। इसका मुख्यालय जिनेवा, स्विट्जरलैंड में है। इसके प्रमुख टेड्रोस एडनोम हैं। गुजरात की राजधानी गांधीनगर है, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है और पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता है। अगला क्वेश्चन, भारत अपना कौन सा स्वतंत्रता दिवस मनाएगा? सही आंसर है छिहत्तरवां। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत को स्वतंत्रता प्राप्त हुई। अगर हम आज़ादी वाले साल को जोड़ दें तो ये सतहत्तर सतहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस है। भारत की आज़ादी के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री क्लेमेंट रिचर्ड एटली थे, जो लेबर पार्टी के नेता थे। पंडित जवाहरलाल नेहरू को लॉर्ड माउंटबेटन ने शपथ दिलाई थी।
उन्नीस सौ सैंतालीस में सर रिचर्ड रेडक्लिफ ने भारत और पाकिस्तान के बीच बंटवारे की सीमा रेखा खींची। भारत के अलावा 15 अगस्त को कांगो, उत्तर कोरिया, दक्षिण कोरिया, लिechtenstein और बहरीन देश भी अपना स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। अगला क्वेश्चन, हाल ही में ओडीओपी वॉल का शुभारंभ किसने किया? तो सही आंसर है डी, ग्रामीण विकास मंत्रालय। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट और दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के साथ मिलकर ओडीओपी वॉल की शुरुआत की गई। ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री श्री गिरिराज सिंह हैं। गृह मंत्री अमित शाह हैं, शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हैं और एमएसएमई मंत्रालय नारायण राणे के पास है। अगला क्वेश्चन, भारतीय वायुसेना ने नवीनतम हेरकॉन मार्क टू ड्रोन किस देश से लिया है? सही आंसर है इजराइल। अधिकतम दूरी इसकी 3000 किलोमीटर है और ये 24 घंटे लगातार हवा में रह सकता है। इसके विभिन्न प्रकार के सेंसर उपलब्ध हैं। Air chief marshal Vivek Ram Chaudhari हैं। आईएएफ की स्थापना 8 अक्टूबर 1932 को हुई थी और आईएएफ का मुख्यालय नई दिल्ली में है। इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू है, यूएसए के राष्ट्रपति जो बाइडेन है, फ्रांस के राष्ट्रपति इमानुएल मैक्रोन है, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक हैं। अगला क्वेश्चन, पर्यटन मंत्रालय किसके साथ travel map of India microsite launch करेगा? सही आंसर है मेक माई ट्रिप। यह डिजिटल प्लेटफॉर्म यात्रियों को उनकी प्राथमिकताओं के अनुरूप भारत के भीतर छिपे हुए पर्यटन खजानों का पता लगाने में सक्षम बनाता है। देखो अपना देश पहल पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए पर्यटन मंत्रालय के नेतृत्व में शुरू हुआ। मेक माई ट्रिप के सीईओ राजेश मागू हैं। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र कहाँ खुलेंगे? सही answer rail, railway station. Railway station एक महत्वपूर्ण पहल का आयोजन कर रहा है जिसका उद्देश्य पूरे देश में रेलवे स्थानों और पर प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र स्थापित करना है। सितंबर 2015 में जन औषधि योजना को प्रधानमंत्री जन औषधि योजना पीएमजेएवाई के रूप में फिर से शुरू किया गया। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मांडा मंडाविया हैं। अगला क्वेश्चन, एनसीईआरटी ने भारत में पाठ्य पुस्तक संशोधन हेतु कितने सदस्यीय पैनल का गठन किया है? तो सही आंसर है उन्नीस। महेंद्र चंद्र पंत इस उन्नीसवें संसदीय समिति के अध्यक्ष बनाए गए हैं। वह national institute of education and planning in administration के चांसलर हैं। समिति के सह अध्यक्ष प्रिंसटन यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर मंजुल भार्गव हैं। एनसीईआरटी का full form national counselling of education research and training है।
इसकी स्थापना 1961 में हुई। इसके अध्यक्ष धर्मेंद्र प्रधान हैं, जो शिक्षा मंत्री हैं। इसके निदेशक डॉक्टर दिनेश प्रसाद सकलानी हैं। अगला और आखिरी क्वेश्चन, स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर कितने पुलिसकर्मियों को दक्ष पुलिस पदक सम्मानित किया गया? सही आंसर उन्नीस सौ चौवन। वीरता के लिए पुलिस पदक दो सौ उनतीस कर्मियों को प्रदान किए गए। विशिष्ट सेवा के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक बयासी दिए गए और सराहनीय सेवा के लिए पुलिस पदक 642 दिए गए। वामपंथी उग्रवादी प्रभावित क्षेत्रों के 125 पुलिसकर्मियों को दिया गया। जम्मू कश्मीर क्षेत्र में इकहत्तर पुलिसकर्मियों को दिया गया और उत्तर पूर्व क्षेत्र के 11 पुलिसकर्मियों को यह सम्मान दिया गया। Thank you very much. अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।